इस्राइल और हमास की जंग में अब सबकी नजर उत्री गाजा पर लगी हुई है यकीन करना मुश्किल है लेकिन दावे कही है दावा ये किया जा रहा है कि इस्राइल उत्री गाजा में लगतार 100 घंटे तक भायानक हवाई हमले करेगा इधर हमास ने इस्राइली सेना से निपटने के लिए नई तयारी शुरू कर दिया है इस युद में अब इस्राइल और हमास के अलावा पांच और देशों के शामिल होने का खत्रा बढ़ गया है हमास तो प्रेलर है हेजबुल्ला अभी बाकी है जंग हमास ने शुरू की है खत्म हम करेंगे इस्राइल के प्रधान मंत्री बेनमिन नेतन्याहो गाजा में हमास के खिलाफ इस सुवक्त यही कह रही है एक लाख इस्राइली सेना, दो लाख टैंग, तीन हजार लड़ा को बक्तर बन, सौ फाइटर जेट और दो सौ तोप उत्तरी गाजा को रौनने के लिए आखरी आदेश का इंतजार कर रही है लेकिन सवाल उड़ता है कि क्या गाजा में हमास को इस्राइली सेना कुछल पाएगी क्योंकि लेबनन का आतंकी संगठन हेजबुल्ला कुछ ऐसा करने जा रहा है जिसकी कल्पना शायद इस्राइल ने भी नहीं की थी एक तालीस किलोमीटर लंबे और बारा किलोमीटर चोड़ी गाजा पट्टी पर जो खूनी गदर साथ अक्टूबर से हो रहा है वहाँ अब हमास के साथ हेजबुल्ला के लड़ाके जंग में कूद पड़े हैं ये कैसा इत्पक होगा कि जब ओत्तरी गाजा को इस्राइल रौन रहा होगा ठीक उसी वक्त हेजबुल्ला के लड़ाके ओत्तरी इस्रायल पर अब तक का सबसे घातक और बेरहम हमला करें लेपनन में बैठा हिजबुल्ला का चीफ हसन नसरल्ला ने इस्राइल, अमेरिका और पश्चिमी देशों को चेतावनी दे दी है कि घाजा को यूपरेन मत समझ लेना हम इस्राइल को जमीन पर जंग नहीं जीतने देंगे, हम आपको आके बताएंगे कि कैसी हमास के साथ मिलकर अब हिजबुल्ला इस्राइल को घाजा में जंग हराने का प्लैन बना रहा है घाजा को जमीन में गाड़ दूँगा इस्रेल ने हमास के भयानक और कुरूर हमलों के बाद से हमास को जमीन में गाडने की कसम खाली है साथ अक्टूबर के बाद से गाजा और वेस्ट बैंक में इस्रेल के बेतहाशा हमलों ने गाजा और वेस्ट बैंक में 25,000 से जादा इमारतें तबाह कर डाली है इसमें घाजा में मौजूद Islamic University भी शामिल है जहां हमास के इंजिनिरों को तबाही की ट्रेनिंग दी जाती थी अब तक घाजा में 2000 के करीब फिलिस्तीनी और घाजा के निवासी मारे जा चुके हैं इसरेल डिफेंस फोर्स यानि IDF ने दावा किया है कि उसने हमास के 4000 से जादा से अड़ों को पूरी तरह से तबाह और बरबाद कर दिया है हालात यह है कि घाजा में मौजूद फिलिस्तीनी समझ नहीं पा रहे हैं कि वो हमास का आदेश माने या फिर इसरेल के प्रचंड हमलों का सामना करें उत्तरी गाजा से भागे 11 लाग सुरंग में गोसा हमास इसरेल की भयंकर बंबारी की वज़े से गाजा से 5 लाग से जादा फिलिस्तीनी भाग चुके हैं वहीं दूसरी तरफ इसरेल के प्रधान मंत्री बेनमिन नेतन्याहू जैसे ही उत्तरी गाजा खाली करने का आदेश दिया उसके बाद उत्तरी गाजा से 11 लाख गाजा निवासी बुरी तरह से दैशत में हैं हालात ये हो गए हैं कि कोई गधों और खचरों वाली गाड़ी से भाग रहा है कोई ट्रक, बस और कारों से भाग रहा है उत्तरी गाजा के लोगों को इतना वक्त भी नहीं मिला कि वो अपने घारों में रखा कीमती सामान साथ लेजा सके दो जोड़ी कखलों के साथ उत्तरी गाजा की 11 लाख अबादी मौत के डर से भाग रही है 24 गंटे पहले से ही उत्तरी घाजा तेजी से खाली हो रहा है जबर कमा इमीं, तुकफीम, बाजा, कशे मेओ कौल मकूम शेनकों जबीम शेश पाइले चमास, मनीगे चमास जामी मेश मिकबलोत, तुकफीम, चाल उवेद नखोन, उसे तद्वरे में दुयाक, अवल मेओ मौद खजाक युएन ने साफ चिताउनी दी है कि इसरेल का आदेश उत्तरी घाजा में मौत का सैलाब ला रहा है आप इसी से अंदासा लगाई है, उत्तर से दक्षन गाजा के तरफ भाग रहे फिलिस्तीनियों के पास सिर्फ एक हाईवे है जिस पर हजारों वाहनों में लाखों फिलिस्तीनी भागने को मजबूर हो गए है हमास के लड़ाके उन्हें लाख रोकने की कोशिश कर रहे है लेकिन इस्रेयली सेना के हमलों का ऐसा खौफ है कि घाजा के लोग हमास के कमांडर और लड़ाकों का आदेश नहीं मान रहे है गगांजा की तबाही बरबादी की हिला देने वाली तब्रोरों ने मुस्लिम मुलकों में कोराम मचा दिया है इस्रेयल के खिलाफ जबरदस प्रदर्शन हो रहे है बिहार से चार गुना छोटे इस्रेल के खौफनाख हमलों ने 22 अरब मुलकों में गदर मचा रखा है अरब लीग ने साप कह दिया है कि इस्रेल को इसकी कीमत भोगतनी पड़ेगी लेकिन इस बीच इस्रेल के खौफय आजेंसिया मुसाद और अमेरिका के CIE को पता चला है कि हमास हिजबुल्ला के साथ मिलकर इस्रेल को जमीन पर तबाह करने का प्लैन बना जुका है हम आपको बताने ही जा रहे हैं कि हमास के साथ हेजबुल्ला की लड़ने की ताकत कैसी है हमास तो ट्रेलर है हेजबुल्ला अब भी पाकी है हमास और हेजबुल्ला के पास 2,55,465 लड़ाके हैं अकेले गाजा में ही हमास के पास 27,000 से ज़ादा special suicide लड़ाके हैं. हेजबॉला के पास special force तरके 45,000 लड़ाके हैं, जिसमें से 20,000 हेजबॉला कमांडो सक्रिय हैं. जबकि हिजबुला के 25 लड़ाखे रिजर्फ में हैं, हिजबुला ने धमकी दिया है कि वो इस्रेल पर 1,20,000 से 1,30,000 मिसाइलों से हमला करेगा. इसके अलावा हिजबुल्ला ने साप कर दिया है कि वो इसरेल के टैंकों को एंटी टैंक मिसाइल है आत्म घाती रून से दबा कर डालेगा यहां तक की हिस्गुल्ला ने इस्रैल के खिलाफ एंटी शिप मिसाइल, एंटी एर्क्राफ्ट मिसाइल और एयर डिफेंस मिसाइल सिस्टम भी तेनाथ कर दिये हैं उत्तरी घाजा से भागे 11 लाग सुरंग में घुसा हमास वहीं दूसरी तरफ हमास ने भी इस्रैल को जमीन पर हराने के लिए घाजा के इलाखों में सुरंगों में अपना मोर्चा पूरी तरह से आक्टिव कर दिया है एक अनुमान के मताबिक हमास ने घाजा में लगभग 150 वर किलोमेटर लंबी सुरंगे बना ली हैं हमास के लड़ाकों को सुरंग युद में महारत हासिल है हमास इन ही सुरंगों से इस्रैली सेना पर लगातार रॉकेट और छोटी मिसाईले दाग रहा है साथ अक्टूबर से अब तक 10,000 से जादा रॉकेट हमास इस्रैल के इलाखों में दाग चुका है हम आपको बता दें साल 2014 में इस्रैल ने 40 मिनट तक 160 फाइटर जट से हमास के सुरंगों पर हमला किया था उसके बावजूद हमास का सफाया नहीं हो पाया था इसलिए इस्रैली सेना इस बार हमास की सुरंगों को पूरी तरह से साफ कर देना चाहती है इसलिए इसरैल ने पूरा उत्तरी गाजा खाले करने का आदेश दे दिया है उत्तरी गाजा में इसरैल बहुत बड़े हमले की तैयारी कर चुका है मैं खुद देख चुका हूँ कि इसराइल की IDF बड़े हत्यार, तोप, टैंक और बखतर बन गाड़ियों को गाजार बौडर पर पहुचा रहा है इस बार इसराइल ऐसे युद्ध की तयारी में है जिससे गाजा और पूरे मिडलिस्ट की तस्वीर और तकदीर बदल जाएगी वहीं दूसरी तरफ ये भी खबर आ रही है कि हमास के साथ साथ सीरिया, लेबनन और इरान ने भी इसराइल की राजधानी तेल अवीब को तबाह करने का प्लैन तयार किया है जो वाकई बेहत खतरनाक है, एरान की टॉप लीडर्शिप हमेशा हमास का साथ देती है और अब एरान हमास और हिजबल्ला के जरिये इसराइल को जंग मेहरानी की कोशिश कर रहा है जरा देखे, एरान के सर्वोच चनिता खामने इसराइल पर हमास के हमले कुले कर क्या कह रही है दर इन गज़िए पूज़े महर बे इन तरफ रजीम गासब सहियोनिस्टी हम अजलाहाज नजामी हम अजलाहाज अजलाहाती यक शकस्त गईर गाबल तर्मीम खुरदे इसराइली सेना यानि आईडियफ ने हमास के हमले के बाद से गाज़ा पत्टी और वेस्ट बैंक में खूनी बदले लेने शुरू कर दिये हैं गाज़ा पत्टी और वेस्ट बैंक से हमास और फिलिस्तीन के नागरिकों की जो तज़वीरें सामने आ रही हैं उसने दुनिया के होश उड़ा दिये हैं इसराइल से 62 किलोमेटर दूर गाज़ा पत्टी के कई इलाके कब्रिस्तान बन चुके हैं वहीं इसराइल से 166.3 किलोमेटर दूर वेस्ट बैंक में इसराइल के हवाई हमलों ने हाहाकार मचा दिया है गाजा पट्टी और वेस्ट बैंग लाशू से पटने लगा है। भागते, मरते और भूख से तड़पते फिलिस्तीन और गाजा के लोगों के हाला देखकर मुस्लिम देशों का गुस्सा साथवे आश्मान पर पहुँच चुका है। देखे, हेजबुला के कमांडर हाशम सफीदीन ने क्या कहा है। वक्त पित्वी का नर्क बन चुका है। इस्रैल के रक्षामंत्री योग गैलंट ने इस्रैली नागरिकों को साफ आदेश दे दिये हैं कि घाजा पट्टी को इस तरह से तबाह करो कि मिडिल इस्ट में घाजा पट्टी के पैचान ही खत्म हो जाए। इस्रैली वायू सेना और स्पेशल फोर्स ने हमास के कई टॉप कमांडरों को मार डाला है। दो हजार से जादा हमास के लड़ाके मारे जा चुके हैं। हमास की इमारतों को भी चुन-चुन कर तबाह कर रहा है। हमास के साथ मिलकर हजबुला इस्रैल के लिए गंभीर खत्रा बन चुका है। अब देखना होगा अगर उत्तरी गाजा में इस्रैल भीशन हमला करता है तो हमास और हजबुला बदला कैसे लेंगे। हम आपको बता दें कि इस्रैल ने गाजा पट्टी के उत्तरी इलाके को खाली करने के लिए 24 घंटे का वक्त दिया है। गाजा की एक तिहाई आबादी उत्तरी गाजा में रहती है। इस इलाके को सिर्फ 24 घंटे में खाली करना ना मुम्किन है। अब देखना होगा कि क्या वाकई इस्रैल उत्तरी गाजा में हमला करके लाखों फिलस्तीनी लोगों को मार सकता है। या फिर हमास को मारने के लिए कोई दूसरा तरीका निकालेगा।